Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं खास मुलाकात और आज हमारे गेस्ट हैं जिनका नाम है इल्यास अहमद। दोस्तों, ये बीएमएस के नेता हैं। बीएमएस यानी कि भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ, जो माइंस है डब्ल्यूसीएल की वेस्टर्न कोल फील्ड लिमिटेड खदान है जिसमें वर्कर लोग काम करते हैं। उसमें कुछ यूनियन होते हैं, उसमें से एक यूनियन बीएमएस जिनके लगभग 8000 से भी ज़्यादा मेंबरशिप डब्ल्यूसीएल में, पूरे डब्ल्यूसीएल में है। आज हमारे बीच उपस्थित हैं इल्यास अहमद जी, बीएमएस के नेता। तो सबसे पहले तो आपका हम स्वागत करते हैं हमारे बीसीएन के इस खास मुलाकात के एपिसोड में। सर, कोयला खदान और माइंस में जो लोग काम करते हैं उनका एक हमेशा से बताया जाता है कि एक विशेष योगदान माना जाता है। तो आप हमें ये बताइए कि कोयला खदान में जो लोग काम करते हैं वो किस तरीके से काम करते हैं और क्यों इनको कहा जाता है कि एक विशेष काम कर रहे हैं कोयला खदान में जो लोग काम कर रहे हैं वर्कर?
वर्कर देखो मेहनत से बहुत काम करता है पूरे खदान में। जैसे अभी 2019 में 20 में जो corona काल आया था, उसमें उन्होंने जी जान लगा के मेहनत किए, अपनी जान जोखिम में डाल के अपने परिवार को साइड करके उन्होंने खदान में प्रोडक्शन किया, इस देश को ऊर्जा दिया, बिजली की कमी नहीं होने दी।
जी।
ये सब चीज़ें हैं। वर्कर इसलिए बहुत कुछ चाहता है। जैसे बिजली बिजली की corona काल में जैसे कोई दिक्कत नहीं आया, किसी को कोई हानि नहीं हुई।
जी।
उस corona काल में उन्होंने अपनी जी जान लगा के उन्होंने वर्कर की उन्होंने देश की सेवा किया।
हाँ।
ऐसे जाबाज़ कामगार हमारे डब्ल्यू सी एल में मौजूद है।
जो डब्ल्यूसीएल के जो वर्कर है, एम्प्लॉय हैं, इन लोगों का हमेशा से देखा गया है कि अपने एक यूनियन के साथ में एक अच्छी इनकी एक पहल रही है, एक यूनिटी के साथ ये लोग रहते हैं, चाहे वो अलग-अलग विभिन्न यूनियन है आपके डब्ल्यूसीएल में, तो माइंस में अलग-अलग यूनियन है, तो यूनियन और लेबर के बीच में, वर्कर के बीच में किस तरीके का संवाद होना चाहिए और किस तरीके का संवाद वो रखते हैं?
देखो, यूनियन लीडर यही चाहता है कि वो वर्कर से जुड़ा रहे। वर्कर भी यही चाहता है, भाई कुछ उसको परेशानी आती है तो वो लीडर के पास जाता है कि भैया मेरा ये हो गया, मेरा बुधवार कट गया, जो भी परेशानी आती है वो अपना अपनी बातें यूनियन लीडर से शेयर करता है। यूनियन लीडर यही चाहता है कि भाई उस वर्कर को तकलीफ़ ना हो, वो अपना काम बखूबी कोशिश करता है निभाने की, करने की, उस वर्कर को तकलीफ़ ना हो, मैनेजमेंट से लड़ता है और उसके मसले को वो हल करता है।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात की है कि एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, लेकिन कई बार इलियास अहमद जी, कई बार ये देखा गया है कि जो छोटे वर्कर हैं वो अपने यूनियन के बड़े लीडर के तक डायरेक्ट पहुंच नहीं पाते हैं। कई बार ऐसी चीज़ें देखी गई हैं।
देखिए, बड़े लीडर का ऐसा रहता है, बड़े लीडर का इन्वायरमेंट एक अलग रहता है।
जी।
ऐसा बड़ा बड़ा यूनियन लीडर, हम तो चाहेंगे कि बड़ा यूनियन लीडर वर्कर तक पहुँचे, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें ऐसी रहती है कि वो वर्कर तक नहीं पहुँच पाती है और वर्कर का काम नहीं होता।
हम्म, हम्म,
वर्कर उम्मीद करता है कि भाई बड़े लीडर आएंगे, वो चीज़ को पूरा करेंगे।
जी।
बहुत सी चीज़ें ऐसी है वो वर्कर की पूरी नहीं होती, जैसे बुधवार है, ओटी है, उनके जो मसले मसाइल है, तो कभी कभी छोटे लीडर से नहीं होता है तो वही छोटे लीडर चाहता है कि भाई बड़े लीडर आए, उसमें इन्वॉल्वमेंट होए और वो वर्कर का काम को वो अंजाम दे।
खैर, आप तो जैसा कि जो जानकारी हमारे पास में, आप पहले बीएमएस में थे, फिर बीच में आप एक दो वर्षों के लिए किसी अन्य यूनियन में आप चले गए और वापस से आप बीएमएस में आ गए। तो हम जानना चाहते हैं, दर्शक भी जानना चाहते हैं कि आखिर बीएमएस से आप किसी अन्य यूनियन में गए और वापस बीएमएस में गए, इसका मतलब तो ये तो साफ हो जाता है कि आपको बाद में ये समझ में आया होगा कि बीएमएस ही ठीक यूनियन है, आप जिस भी यूनियन में गए होंगे उसके कंपेयर में। तो एक यूनियन का आपको एक अच्छी समझ भी है, तो ये फर्क बताइए कि बीएमएस और अन्य यूनियन में आपको क्या फर्क लगा कि आप वापस बीएमएस में आ गए?
मैं भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ में तीन साल काम किया था, सोलह से उन्नीस के पीरियड में।
जी। हम्म।
उसके बाद कुछ कारणवश मैं अन्य संगठन में ज्वाइन किया, वहाँ भी तीन साल मैंने काम किया, पर मुझे काम करने का जो कार्य प्रणाली है वो मुझे पसंद नहीं आया, इसलिए मैं उसको छोड़ के वापस मैं बीएमएस भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ बीएमएस में अपने पुराने घर में वापस आया।
जी। हम्म। हम्म। जी।
बीएमएस में बहुत अच्छी चीज़ है कि उनकी कार्य प्रणाली बहुत अच्छी है, उनकी साफ़ सुथरी कार्य प्रणाली है, मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने अंग संगठन में भी काम किया, वहाँ पे इंसान को काम करने का खुला फ्रीडम नहीं है, खुला फ्रीडम होना चाहिए, वो बिंदास अपना काम कर सके, वर्कर के हित का काम कर सके।
हम्म। जी। हम्म।
वो फ्रीडम मुझे नहीं मिला, इसलिए मैंने अपना वापस अपना भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ बीएमएस में मैंने अपनी सदस्यता वापस ले ली।
हम्म। हम्म। कई बार ऐसा देखा गया है कि मैनेजमेंट जो है वो वर्करों पे, एम्प्लॉय पे हावी होते दिखता है किसी न किसी वजह से। इस बारे में आपका क्या कहना है?
अभी इस कुछ सालों में देखा जा रहा है कि मैनेजमेंट अभी वर्कर पे ज़्यादा हावी होते जा रहा है।
हम्म,
छोटी छोटी चीज़ों में चार्जशीट करना, सस्पेंड करना, बुधवार काट देना, ओटी काट देना, हरासमेंट करना, तो इसमें थोड़ा सा अभी पहले के मैनेजमेंट यूनियन जो है थोड़ा सा कमज़ोर दिखती नज़र आ रही है।
हम्म, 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 हम्म,
तो हमारे बड़े, मैं सभी यूनियन के बड़े नेताओं से ये गुजारिश करूँगा कि इसमें करीब वर्कर के करीब आकर उनको जाने, उनको पहचाने और उनकी तकलीफ़ को दूर करके मैनेजमेंट से लड़ के उनकी तकलीफ़ को दूर करें।
हम्म। लेकिन जितना मैं समझ रहा हूँ अहमद जी की जो बड़े यूनियन लीडर्स दिखते हैं वो सिर्फ बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमने का एक अलग उनका एक रुतबा होता है, एक शौक होता है। अ, लोग उनसे मिले, उनको माला पहनाए, उनको पोस्टर पे बने रहना, आजकल उनको स्टेज पे बने रहना। कई बार ऐसा देखा गया है कि कई यूनियन लीडर्स इस तरीके की चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। तो क्या ऐसे यूनियन लीडर वर्कर का काम समाधान पूर्वक कर पाते होंगे या करते हैं या नहीं है?
देखिए, इसमें तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहूँगा।
जी।
जैसे मैं पहले बीएमएस में था, फिर अन्य संगठन में गया, तो मुझे कार्य प्रणाली में काम में मुझे फ़र्क लगा।
जी। जी। जी।
बीएमएस एक संगठन ऐसा है जो अपने खुद के भरोसे पे इंसान को अपना करना पड़ता है।
हाँ। जी।
उसके पास ना कुछ गाड़ियाँ हैं, ना यूनियन से मिलती है।
हम्म। हाँ।
तो वहाँ जो साफ़ सुथरी कार्य कार्य प्रणाली मुझे लगी, वो मुझे बहुत पसंद आई।
जी। हम्म।
इसलिए मैंने अपने जो बीएमएस यूनियन थी उसमें मैंने वापस प्रवेश किया।
हम्म।
बस में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहूँगा।
अच्छा, आपके साथ में बीएमएस से जब आप प्रवेश किए तो आपके साथ में क्या कुछ अन्य लोग भी थे जो अदर यूनियन से आकर के आपके यूनियन में यूनियन में प्रवेश लिए?
हाँ, अन्य यूनियन से भी लोग आए मेरे साथ और ज्वाइन किए।
जी। हम्म।
डब्ल्यू सी एल में मेरा मेंबर, पूरे डब्ल्यू सी एल में मेरा मेंबरशिप है। लोग मेरे से जुड़े हैं, लोग मुझे चाहते हैं।
जी। ओके।
मैं तो ये नहीं बोलूँगा कि मेरे पास बहुत है, सौ है, दो सौ, पाँच सौ है।
जी।
मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहूँगा, मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया।
जी। जी। क्या बात।
मैं इसमें विश्वास रखता हूँ।
जी।
मैं जब बी एम एस में ज्वाइन किया तो पाथरखेड़ा से भी लोग आए थे, कन्हान एरिया से भी लोग आए थे, उमरेड से भी लोग आए थे और कुछ मेरे nagpur एरिया के साथी भी थे।
हम्म। हम्म।
तो ये लोगों के साथ मैं बी एम एस में ज्वाइन किया था।
अच्छा, कुछ खबरें ऐसी आई कि जो यूनियन लीडर्स होते हैं, खास करके हम उनके उनके बारे में इसलिए सवाल जवाब कर रहे हैं क्योंकि एक यूनियन लीडर ही है जो वर्करों की समस्या को सुलझा सकता है। ऐसे वर्करों की एक उम्मीद होती है और इसी उम्मीद से अपने मेंबरशिप किसी भी यूनियन में करता है कि चलो अपने साथ में कोई तकलीफ हो गई, किस तरह की कोई प्रॉब्लम हो गई, तो यूनियन लीडर उनके साथ में रहेगा। ये एक बड़ी सोच होती है एक छोटे वर्कर की, एक यही सोच होती है, इस वजह से जुड़ते हैं। लेकिन कई बार ऐसा देखा जाता है कि अगर कोई यूनियन स्व इच्छा से बदले, जैसे एक वोट देना एक लोगों का अधिकार होता है, वोट वो किसी को भी दे वो उसका मानवीय अधिकार है, और मुझे लगता है कि यूनियन वो किसी भी यूनियन में जाए वो उसका मानवीय अधिकार है, वो उसकी चॉइस है, इस पे किसी का जोर ज़बरदस्ती तो शायद नहीं होता होगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब यूनियन चेंज करते हैं लोग तो उनको किसी न किसी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से क्या कोई ब्लैकमेलिंग की जाती है कभी, या कोई प्रेशर बनाया जाता है, जैसे आ, किसी को एक चॉइस वाली एक ड्यूटी मिल जाती है, अच्छी ड्यूटी है, फिर उसकी जगह पर अगर यूनियन चेंज कर लिया तो उसको वहाँ से हटावा देना, या फिर उसको बुधवार को बंद करवाने की आ, कोशिश करना, क्या इस तरह के काम अभी भी कुछ यूनियन लीडर करते हैं या नहीं करते हैं, इस बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, इसमें तो एक बात बोलना चाहूँगा, आप जो बोल रहे हैं सही बात है।
जी।
जो बड़े यूनियन के जो लीडर होते हैं उस पर दबाव डालते हैं या मैनेजमेंट पे दबाव डालते हैं कि सर इसका बुधवार बंद कर दो, इसका फला बंद कर दो, इसको वहाँ से हटा दो, ये सब चीज़ें देखने में आती है।
जी। जी। हम्म,
पर अभी मैंने देखा हूँ कि जो लीडर, जो यूनियन लीडर जो यूनिट में जुड़ा रहता है पहले उसको यूनियन यूनिट में जुड़ा रहना चाहिए, क्योंकि उसकी नेतागिरी यूनिट से ही शुरू होती है।
जी। जी।
क्योंकि वर्कर ही से वो आगे बढ़ता है। वर्कर है तो यूनियन लीडर है, अगर वर्कर नहीं है तो यूनियन लीडर नहीं है।
जी। जी।
तो मेरा सोच यही है कि मैं यूनिट लेवल में काम करता हूँ और मैंने बहुत अच्छा काम गोंडेगांव में किया हूँ और मुझे उम्मीद है कि इस बार गोंडेगांव वाले मेरा साथ देंगे और आने वाले समय में आपको गोंडेगांव में बदलाव दिखेगा।
जी। जी।
बीएमएस संगठन एक आपको अच्छे मुकाम पे नज़र आएगा।
दोस्तों आपको बता दूं कि गोंडेगांव nagpur एरिया की सबसे बड़ी खदानों में से एक खदान को माना जाता है। गोंडेगांव के एक प्रोजेक्ट माना जाए तो गोंडेगांव एक प्रोजेक्ट कहा जाता है और गोंडेगांव में इल्यास अहमद जी वर्क करते हैं, काम करते हैं। तो क्या कुछ ऐसी संकल्पना है आपको अभी आकर के कि वर्करों के लिए किस तरीके का काम होना चाहिए और किस तरीके का काम आप करना चाहते हैं? अभी आने वाले मेरे ख्याल से अगस्त में आपकी मेंबरशिप भी होगी, तो उस मेंबरशिप में क्या चाहते हैं आप लोगों को? कुछ टारगेट होगा कि किस तरीके से मेंबरशिप होना चाहिए, किन मुद्दों पे होना चाहिए?
हमारा मुद्दा तो यही है कि भाई हम वर्कर के लिए काम किए है, वर्कर हमारे से जुड़ा है, हम चाहेंगे कि वर्कर हमारे से ऐसे जुड़ा रहे, उनकी जो भी तकलीफ़ें हैं हम दूर करें।
जी। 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 जी।
दिन ब दिन कुछ ना कुछ वर्कर पे परेशानी आ रही है, कभी बुधवार है, ओटी है, हरासमेंट है, चार्जशीट है, सस्पेंड है, तो ये सब चीज़ें हैं जो वर्कर को परेशान करते हैं।
जी। जी। हम्म, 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 हम्म,
तो हमारा यही सोच है कि हम पहले उस वर्कर, वर्कर के मसले को हल करें और हम चाहेंगे कि आने वाले समय में हम अच्छा मेंबरशिप वहाँ पे गोंडेगांव में कर सकें।
हम्म। अभी अभी एक नए मतलब एक यूनियन के कुछ लोग अभी जेबीसीसीआई सदस्य में गए हैं, तो उस बारे में आपका क्या कहना है?
नहीं, एक अच्छी खुशी की बात है कि वहाँ पे चार संगठन बैठा करते थे, अभी एक संगठन उसमें जुड़ गया है, तो वो यूनिटी रहने से ताकत बढ़ती है।
जी। जी। ऐसा लगता है कि वर्करों के लिए अच्छा काम करेंगे अगर इन लोगों में एक अच्छी तालमेल होगी तो।
अच्छा तालमेल होगा तो वर्कर के हित में काम होगा, वर्कर को अच्छा बेनिफिट मिलेगा, वर्कर को अच्छा वेज बोर्ड मिलेगा, ये वर्कर की इच्छा रहती है।
जी। जी। जी।
हम जो संगठन अभी जुड़ा है हम उसका भी स्वागत करते हैं कि वो भी साथ दे के वर्कर के हित में कुछ काम करे।
जी। अ, धन्यवाद इल्यास अहमद जी। दोस्तों जैसा आप देखें कि आज की खास मुलाकात में हमारे अतिथि थे, हमारे गेस्ट थे इल्यास अहमद जी, जो बीएमएस कोयला खदान, अ, की एक यूनियन है उसके, अ, लीडर हैं। किसी अन्य यूनियन में गए, वापस घर वापसी किए बीएमएस में, और अन्य यूनियन, यूनियन और बीएमएस में क्या फ़र्क इन्हें लगा उसके बारे में इन्होंने हमें बताया। और जनरली ये देखा जाता है कि, अ, जो कामगार हैं, जो एम्प्लॉय हैं, वो अपने मुद्दों को हल करना चाहते हैं। कई ऐसे मुद्दे हैं, कई ऐसे कामगार हैं जो अपने यूनियन लीडर से कुछ अपेक्षा रखते हैं, लेकिन वो अपेक्षा, अ, से उनका काम हो नहीं पाता है। ऐसे एक साल यूं ही देखते देखते बीत जाते हैं, फिर से मेंबरशिप करने की बात आ जाती है, फिर वर्कर को ऐसा लगता है कि अभी आधा प्रोसेस तो हो गया है, लेकिन हम किसी और यूनियन में चाह के भी नहीं जा पाते हैं। कई बार ऐसा होता है क्योंकि आधा प्रोसेस हो चुका तो आधा प्रोसेस किसी और से करेंगे दिक्कत होगी। लेकिन ऐसे में वर्कर का, एम्प्लॉय का काम होने में एक लंबा प्रोसेस से उन्हें झेलना पड़ता है। खैर, इल्यास अहमद जी आज के हमारे अतिथि थे। अगले खास मुलाकात में हम जल्द हाजिर होंगे नए अतिथि के साथ। आप देखते रहें खास मुलाकात सिर्फ INBCN NEWS पे।
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.